दोस्तों मेरे नाम है राजेश और आप देख रहे हैं करियर बाबा जी और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक के बारे में जो कि है जाकिर हुसायन डैली कॉलेज इवनिंग का रिव्यू ये वीडियो स्पेसिफिकली डाल साकिर लोसायन डैली कॉलेज इवनिंग के लिए हैं हला कि इस पर थोड़ी थोड़ी चीज जो है वो इनकीक कॉलेज़ की या नीजिक क को आप सिर्फ जाकिर रुसायन डैली कॉलेज कहते हैं आपको मेरे लिऊ इस तरह देखना चाहिए क्योंकि मैं खुद ही इसी कॉलेज से और कौन कोई चीज़ देखने को मिलेगी, जो की काफी अच्छी नहीं है, ठीक है तो पहले हम बात करेंगे faculty की, देखे, faculty की जहां बात होती है, तो faculty हर college में, चाहे वो एक top-notch college हो, एक north campus के अंदर, या फिर out-of-campus college, जिहां ये out-of-campus college है, इसके साथ आपको 3-4 colleges और देख देखने को मिल जाता है, ये एक outside college है, ये डैली गेट, जो है डैली गेट का metro station, और न्यू डैली का metro station, उसके middle में पढ़ता है, बिलकुल राम लीला मैदान के सामने पढ़ता है, तो आपको कभी राम लीला मैदान कोई धहने वहने होते हैं, तो आपको महपे भी जाने का पूरा गूम सकते हैं, तो काफी जादा गूमने की जगे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, इसके पास जो है, कनॉट प्लेस भी है, और न्यू डैली का जो railway station है, वो भी इसके पास ही है, तो ये तो इसके circle की बात हो गई, इसके आसपास की बात हो गई, हम faculty के में similar ही होती है, क्योंकि faculty हमेशा highly qualified ही higher करी जाती है, highly qualified इसलिए क्योंकि उनको student को teach करना है, जो कि एक बहुत higher level की है, जो कि graduation level की है, अगर आप BA कर दे हैं, अगर आप BFC कर दे हैं, या विकॉम कर दे हैं, आप कोई भी course कर दे हैं, psychology honors कर दे हैं, या पर कोई भी ऐसा course है, ज आपको faculty के माम नहीं में कोई भी college कमता नहीं मिलेगा, और वैसे ही आपको जाके रुसान डैली college evening भी कमता नहीं मिलेगा, इसमें faculty आपको बहुत अची रहने को मिलती है, बात करें infrastructure की, यानि की college की building कैसी है, उसका decks वगरा कैसे है, महां के जो park है, जोड़ा ground है, वो सब च 11-story या फिर 8-story building, मैं sure नहीं हो, आप जाके Google पर भी देख लेना, एक new building महां पर बनी है, जाके रुसान डैली college evening में, और बहुत ही शानदार building है, अगर आप Google पर डालेंगे, जाके रुसान new building या या यूट्यूब पर लिखेंगे, तो कुछ लोगों ने इसका building का तोड़ सामने एक new building बनी है, शायद वहां shift हो जाएगा, तो आपको बात रही है, थोड़ा और इसमें decks बगर भी ठीक है, कोई जादा खरावी नहीं है, और बात करें, एक rock garden है, rock garden में क्या है, बहुत सारे आपको flowers देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे आपको थोड़ी parking का area मिल तो बहुत अच्छा वहां पर ग्राउंड अपर फोटोस वगार ले सकते हैं, उसको हम रॉक गार्डन कहते हैं, और रॉक गार्डन के लाबा आपको बहुत सारे इसकंदर अलग अलग तरह के जो canteen, जिसकी canteen की बात को हूँ तो उसमें एक outside canteen है, एक inside canteen है, inside canteen में आपक जो चैर है वो लगी हुई है और जो आप फोटोस देखेंगे तो आपको दिख जाएंगी, यहां पर चैर लगी हुई है और वो भी canteen काफी अच्छी है, बागर लाइबरेरी की तो लाइबरेरी में बहुत जादा बुके नहीं और बहुत कम बुके भी नहीं, इतनी बुक काफी अच्छी लाइब दे दिया जो कि मैंने देखी है वो काफी अच्छी लाइब दिया और जैसी मैं बता तो मैं मौनिंग इवनिंग दोनों कॉलेज का रिव्यू साथ में देखेंगे चलूँगा लेकिन स्प्रसिफिकली इवनिंग कॉलेज के यह मैं वीडियो आपके आपको स्टुटंटसे क्या लेना देना है आपको शूड़न के या शाधी करनी है आपको क्या करना है आपको पड़ाई कuldशा है अगरन आपको अगर अपने पधाई में लेजे की क्राउड जो है पूरा मिक्स क्राउड है आपको अच्छे लोग भी देखने को मिल जाएंगे तो यह बहुत अच्छा ओपरचुनिटी है, बहुत सारी गल्स भी हमाई सब पढ़ती थी और वो हमाई साथ ही जाया करती थी तो उसमें कोई परिशानी नहीं होती है, और हाँ एरिया ठीक है, उत्रा भी अच्छा नहीं है क्योंकि आप जानते हैं कि ओर डेली का एरिया है, तो अवकैशिय पर मोट 10 Suksi lowest बाद नहीं हैं जायते हैं, सब्सक्राभ, और मोराज आपका की दीचाँथी बहुत सारी है, और यह दो सब्सक्राइए काई सब्सक्राइब, शोली, चीचा चीच जो हännगा इस नहीं है। In fact, मैं खुद भी NCC में था, तो अगर आपका किसी कोई society नहीं मिल लगी है आपको, और आपका थोड़ा sports का background है, आप चाहते हैं कि मैं तोड़ा fitness में रहूँ हूँ, या फिर NCC के certificates हैं, वो आगे वज़ता काम आते हैं, अलग अलग जगों पे, तो आप NCC join कर सकते हैं, NCC का पूर वीडियो बना रखी, वो भी आपको मैं description में ही दे दूँगा, in fact, इससे पहले बारी जो वीडियो है, वो NCC के benefit के बारे में ही है, तो आप वो जाके भी देख सकते हैं, तो यह सब चीज़े थी जो आपको ECA बगार के बारे में देखने को मिल जाएंगी, आप यहां से बहुत अच्छे नहीं भी मन पाएंगे, उस लोग बहुत अच्छे बने हैं, जैसी मैंने आपको बात बताई थी कि अगर आप अच्छे हैं, तो आप अच्छे बनेगे, अगर आप अच्छे नहीं हैं, तो कोई भी आपको अच्छा नहीं बना सकता, अगर आप पढ़न एल्यूमिनाई जो है बहुत सारे IAS भी हैं बहुत सारे आफिसर भी हैं आर्मी ऑफिसर भी हैं बहुत सारे बैंकिंग में भी हैं तो ऐसे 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 ऐलूमिनाई भी है और कुछ बहुत अच्छे नहीं कर पाएं ऐसे ऐलूमिनाई भी है यहाँ पर मैंने आई-ए-ए-स की बात करनी है या पर आपके लिए एक चीज जो आपको आई-ए-स बनने के शुरुआत में करनी चाहिए वह यह है कि आपको प्रीविय आपको बताना चाहता हूँ देखे इस बुक में क्या है हर कोशन जिसमें आपको पिछले 5 सा आगे कोशन पर देखने को मिल जाएंगे 12-16-20 तक और यहाँ पर आपको उस कोशन के बगल में एक स्कैन का कोड मिल जाएगा माल देजिए कि आपको एक कोशन नहीं आता तो इसका solution देखने को मिल जाएगा अगर आपे बुक खरिणना चाहते है तो उसका link में description में दे रखता है आप वहाँ पर पर परचेस कर सकते हैं बुक काफी अच्छी है पिछले 2 साल के वह C-set के लिए और आपको जो GS है GS paper 1 जो होता है आपका उसका भी आपको यह सब देखन को मिल जाएगा आप वह C-set को सकते हैं लिंक आपको description मिल जाएगा अगर आप मेरे link से खरिदते हैं तो आपको discount भी आपर देखने को मिलेगा 10% discount है और discounted price पर आपको link पर लिक करेंगे तो आपको discounted price भी आपको दिखेगा ठीक है तो वीडियो जो थी आपको वीडियो मेर का morning college के बाद में बता दूंगा वीडियो चलेगे तो वीडियो को like करिए चनल को subscribe करिए और यहां तक वीडियो दिखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद